Hello everyone, you all are watching IAS Simplified. आज है 9 March और 9 March की Current अफेयर को हम लोग देखेंगे। Current अफेयर स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि इसमें स्टैटिक पोर्शंस जो भी ज़रूरत होंगे फॉर एनी एग्जाम मैं उसको इंक्लूड करूँगा। साथ में ही Current अफेयर को, को मैंने इस तरीके से रखा है कि आपके किसी भी एग्जाम, आप इंडिया का कोई भी एग्जाम दे रहे हो, स्टेट पीसीएस या फिर UPSC, even though one line one day exams जो होते हैं उसके लिए भी काफ़ी कंफर्टेबल होगा। मैंने सोर्स यूज़ किया है पीआईबी इंडिया, उसके बाद प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो जिसको मैंने यूज़ किया है, जो इंडियन गवर्नमेंट की एक, एक प्रेस रिप्रेजेंटेटिव होती है, वेबसाइट है। उसके बाद the Hindu, Hindustan Times, Indian Express and few websites. तो स्टार्ट करते हैं नाइन्थ ऑफ March का Current अफेयर। तो बेसिकली पहला जो Current अफेयर है उसकी, उसमें ट्राइबल्स के बारे में कुछ न्यूज़ है, जैसे recruitment drive of, recruitment drive of 400 Chhattisgarh tribals for constables selection and training by CRPF, central reserve, reserve police force के द्वारा 400 छत्तीसगढ़ के ट्राइब, ट्राइब्स को, ट्राइबल्स को, अ, कांस्टेबल की पोस्ट पे सेलेक्ट किया गया है और उन्हें ट्रेनिंग दिया जा रहा है। तो लगभग 400 जो ट्राइबल्स जिनको चुना गया है, किस एरिया से चुना गया है, जो नक्सल हिट्स एरिया है, जैसे बीजापुर हो गया, दंतेवाड़ा हो गया, सुकमा डिस्ट्रिक्ट्स हो गया, ये सारे, अ, एरियाज जो कि अभी भी नक्सलाइट हिट है, उनमें ये 400 ट्राइबल्स को चुना गया है। बेसिकली ये रिक्रूटमेंट जो होगा ना, वो ड्राइव किया जाएगा और कंडक्ट किया जाएगा सीआरपीएफ के द्वारा, सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स के द्वारा। अब आप देख सकते हो इस इमेज को, मैंने इस इमेज को गवर्नमेंट की वेबसाइट सीआरपीएफ की वेबसाइट, वेबसाइट से लिया है। अब जो मेजॉरिटी ऑफ दी जो ट्राइबल्स यूथ्स होंगे ना, उनको लिया गया है बस्तरिया बटालियन है उनके एम्बिट में। और इस, ये जो बस्तरिया बटालियन नाम दिया, ने, नेम दिया गया है ना, वो लिया गया है बस्तर डिस्ट्रिक्ट छत्तीसगढ़ के नेम पे। और इससे पहले इन जो 400 का जो बैच रिक्रूट हो रहा है, उससे पहले ऑलरेडी हंड्रेड्स ऑफ ट्राइबल्स चुने जा चुके हैं, अपॉइंट किए जा चुके हैं सीआरपीएफ के द्वारा। अब अगर इनकी अपॉइंटमेंट की बात कर ले तो एक स्पेशल आर्मी ट्रेनिंग दिया जाएगा जो कि इंडिया के top federal police force organisation खुद देगी इनको। उसके बाद 400 जो जवान सेलेक्ट होंगे, अपॉइंट होंगे, उनको पोस्ट किया जाएगा नक्सलाइट हिट एरियाज में।
और ये जो लेटर है, लेटर ऑफ, uh, रिकमेंडेशंस, ये इशू किया गया है होम मिनिस्ट्री ऑफ इंडिया के द्वारा। अब आपको ये बताना है होम मिनिस्ट्री ऑफ इंडिया के अभी मिनिस्टर कौन, हेड कौन है। Home ministry is headed by home. अब हम लोग थोड़ा सा, जब सीआरपीएफ की बात चल रही है, थोड़ा सा सीआरपीएफ के बारे में जान लेते हैं। CRPF stands for central reserve police force. ये स्टैब्लिश किया गया था क्राउन्स के रिप्रेजेंटेटिव के तौर पे 1939 में। ये एक फेडरल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन है जो कि आता है कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर में, तो ये आता है ministry of home affairs government of India के अंदर में। क्लियर है? अगर हम लोग इसकी हेडक्वार्टर की बात करें तो वो न्यू दिल्ली में है। साथ में ही इस, इस ऑर्गेनाइजेशन को, इस ऑर्गेनाइजेशन को माना जाता है या फिर कंसीडर किया जाता है हमारे कंट्री का, इंडिया का लार्जेस्ट सेंट्रल आर्म फोर्सेस। इसमें लगभग 246 बटालियंस हैं एंड, uh, बहुत सारे और अदर फाउंडेशंस भी इसमें इंक्लूडेड हैं। बेसिकली इनका मिशन होता है effective preserve national integrity and further promote social harmony and development. ये जो ऑर्गेनाइजेशन है सीआरपीएफ, ये बहुत सारी टास्क को ऑर्गेनाइज करती हैं, कैरी आउट करती हैं, जिसमें ये एश्योर करती हैं कि हमारे जो सिटीजन्स हैं उनका फ्रीडम मेंटेन रहे और नेशनल सिक्योरिटी भी कंसर्न उनके एम्बिट में रहता है। साथ में ही नेशनल या नेचुरल कैलमिटीज़ कुछ आती हैं, जैसे फ्लड हो गया, अर्थक्वेक हो गया, उसमें भी इनका इंटरव्यूअर्स रहते हैं। तो basically this is all about CRPF and tribals selection of 400 Chhattisgarh, uh, tribals in constable as, as well as the senior GD and constable post. Now let's move to the next question, next current affair. This is the most important and, uh, most the most celebrated one, but, uh, साथ में ही सेलिब्रेशंस तो है ही इसके अबाउट, लेकिन हाँ अभी भी हमारे कंट्री में, अभी भी इंडिया में वुमेन एंड, uh, मेन में बहुत ज़्यादा डिफ्रेंसिएशन है, जिसको कम करने की बहुत ज़रूरत है, जो, जो गैप्स हैं उसको क्लोज करने की बहुत ज़रूरत है। ठीक है, हम लोग बात करते हैं इंटरनेशनल वुमेन डे के बारे में और इसकी हिस्ट्री को भी जानेंगे और अभी इसकी बेसिक थीम्स क्या है उसको भी समझेंगे। तो इंटरनेशनल वुमेन्स डे 8 मार्च को सेलिब्रेट किया गया, 8 मार्च को मनाया गया। अब हम लोग कुछ चीज़ों को, फैक्ट्स को समझेंगे पहले, उसके बाद हम लोग इसके थीम्स को समझेंगे, फिर वुमेन्स डे पे कुछ क्या प्लेस्ड हैं उसको समझते हैं। यूएन, यूनाइटेड नेशन के अकॉर्डिंग ना सत्तर percent, seventy percent of 1.3 billion people living in a condition of poverty are women. तो आप समझिए कि जो 1.3 बिलियन, अ, लोग हैं इस पूरे अर्थ पे, उसमें 70% वुमेन जो हैं वो पॉवर्टी के बिलो रह रही हैं।
40% जो पुअरेस्ट हाउस होल्ड है ना, वो हेड किया जा रहा है वुमेन के द्वारा। 40% जो पुअरेस्ट हाउस होल्ड्स हैं वो हेड किया जा रहा है वुमेन के द्वारा। And women account for 50 to 80% of global food production, but they own less than 10% of world's land. याद रखिएगा, अगर हम लोग फूड प्रोडक्शन की बात करें तो वुमेन जो है वो 50 से लेके 80% प्रोडक्शन में हाँ, अपना उन, उनका सपोर्ट रहता है, बट लगभग 10% ही पूरे दुनिया की लैंड को वो एक्वायर कर, एक्वायर करती हैं, मतलब ऑनरशिप के लिए। तो आप समझिए कितना ज़्यादा डिफरेंस है। और ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ इंडिया में डिफरेंसेस है, पूरे वर्ल्ड में आपको वुमेन, अ, और मेन में डिफरेंसेस देखने को मिल जाएगा। तो वुमेन डे के दिन ministry of, ministry of women's and child development के द्वारा एक ट्वीट था, मैंने उस, उसको, उसको क्लिप किया। इनका कहना था empowering women is not just a goal, it is necessity. तो ये कोई गोल नहीं है, समझ रहे हो आप, ये कोई गोल नहीं है जो आपको अचीव करना है, ये एक नेसेसिटी है जो आपको मेंटेन रखना है। समझिए डिफरेंसेस को। और ऐसा नहीं है कि हम लोग इसको बस एज ए करंट अफेयर पढ़ना जरूरी है, बेसिकली ये हमारी प्रैक्टिकली रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है इस चीज़ को समझें, समझें हम कि एम्पावरिंग वुमेन करना कोई गोल नहीं है, ये कोई एक, एक पॉइंट नहीं है जहां हमें पहुंचना है, ये एक ज़रूरत है। Let's celebrate the achievement of women and work towards creating a world where every woman can be thrive. तो नारी शक्ति इंटरनेशनल वुमेन्स डे 2023 अमृत महोत्सव, तो ये पोस्ट किया गया था national ministry of women and child development के द्वारा। अगर आपको पता हो ministry of women and child development को हेड कौन कर रहा है, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय को हेड कौन कर रहा है, तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। अब हम लोग बात करेंगे इंटरनेशनल वुमेन डे की 2023 की थीम के बारे में। तो थीम था हमारा digital innovative technology for gender equality, digital innovations and technology for gender equality. तो जेंडर इक्वालिटी के लिए क्या इनोवेशंस हम लोग ला सकते हैं, क्या टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट हम लोग इंट्रोड्यूस कर सकते हैं उसके लिए। अगर हम लोग कुछ हिस्टोरिकल फैक्ट्स की बात कर लें तो लगभग 28 फरवरी 1909 को फर्स्ट इंटरनेशनल वुमेन्स डे को सेलिब्रेट किया गया था। कहाँ पे? तो यूएस में, यूनाइटेड स्टेट में। और द डे वाज सेलेक्टेड और designated by the Socialist Party of America. इनके द्वारा ये डे को मार्क किया गया था कि इस दिन को हम लोग सेलिब्रेट करेंगे। अब आपको कमेंट सेक्शन में बताना है ट्वेंटी एट्थ ऑफ फरवरी, फरवरी को इंडिया में कौन से बहुत बड़े एक साइंटिस्ट थे, उनका जन्म था ये, साथ में ही उनको नोबेल प्राइज भी मिला है एंड इस डे को नेशनल साइंस डे की तरह, तरह भी हम लोग सेलिब्रेट करते हैं। क्लियर है?
चलिए तो अब हम लोग थोड़ा सा अपॉइंटमेंट के बारे में जान लेते हैं। तो कॉनरेड सांगमा जी हैं, उन्होंने तेरहवें चीफ मिनिस्टर ऑफ मेघालय के, के तरह शपथ ग्रहण किया है। अपने साथ वो ग्यारह कैबिनेट मिनिस्टर्स को ऐड किए हैं सेगमेंट में। तो कॉनरेड के संगमा जी जो हैं वो नेशनल पीपल्स पार्टी के प्रेसिडेंट हैं, ठीक है ना। उन्होंने लगातार चीफ मिनिस्टर ऑफ मेघालय बने हैं सेकंड कंसेक्यूटिव टर्म के लिए, इस बात का वो ख्याल रखना है। अच्छा, इनको ओथ कौन दिलाया है? तो जनरली ओथ जो दिलाया जाता है चीफ मिनिस्टर को वो दिलाया जाता है गवर्नर ऑफ द स्टेट के द्वारा। और अभी हम लोग मेघालय के गवर्नर ऑफ द स्टेट की बात करें तो वो फग्गू चौहान जी हैं। कौन है? तो फग्गू चौहान जी हैं। और आपको मैं एक चीज़ और बता दूं, फग्गू चौहान अब इससे पहले बिहार के गवर्नर थे, ठीक है ना, इस बात का आपको ख्याल रखना है। अब हम लोग कुछ और चीज़ जान लेते हैं कि जब उनकी स्वर्णिम सेरेमनी हुई तो ये अटेंड किया गया था पीएम नरेंद्र मोदी के द्वारा, and BJP president JP Nadda ji was also there and home minister Amit Shah was also there. और एक और अपॉइंटमेंट हुआ है जिसमें nationalist democratic progressive party NDPP के जो नेइफियु रियो जी हैं वो ओथ लिए हैं नागालैंड के चीफ मिनिस्टर के, उसको भी मैं इसमें डाला हूँ, ठीक है ना। तो ये कॉमरेड कॉनरेड संगमा जी हैं जिन्होंने कंसेक्यूटिवली सेकेंड टाइम सीएम की पोस्ट को एक्वायर किया है, सीएम के पोस्ट पे अपॉइंट किए गए हैं या इलेक्ट किए गए हैं। Sorry, appointment is not the great word here. Appointment and, and election में क्या होता है आपको ये डिफरेंस ध्यान रखना पड़ेगा। कोई भी पोस्ट जो कॉन्स्टिट्यूशनल है वो इलेक्ट होके आता है, एंड अपॉइंटमेंट किसी को अपॉइंट किया जाता है किसी भी एक ग्रुप के द्वारा, तो उस चीज़ में का डिफरेंशिएशन आपको समझ में आना चाहिए। क्लियर है? अब देखिए, तो ये आपको पता चलना, अब, अब इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी क्या थी ये देख लेते हैं। तो इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी थी साउथ तूरा कॉन्स्टिट्यूएंसी, ठीक है। और इन्होंने जो जीता है वो 5016 सीटों के वोट के मार्जिन से जीता है, इस बात का आपको ख्याल रखना है। अब हम लोग थोड़ा सा मेघालय के बारे में समझ लेते हैं। चीफ मिनिस्टर अभी कॉनरेड कोंगकैल सेंगमा जी बने हैं, गवर्नर फग्गू चौहान है जो कि बिहार के गवर्नर थे पहले। जोलॉजिकल पार्क की बात कर ले तो लेडी हैदरी पार्क यहाँ पे है, नेहरू पार्क कम मिनी जू है यहाँ पे, याद रखिएगा lady Hydari park and Nehru park cum mini zoo यहाँ पे है। मैं मेघालय की बात कर रहा हूँ। एयरपोर्ट यहाँ पे शिलोंग एयरपोर्ट है एंड बालजेक एयरपोर्ट है। ये दोनों स्टैटिक फैक्ट्स आपको याद होने चाहिए, याद रहेगा तो आगे आप एग्जाम में अच्छा, अच्छे से इसको समझ सकते हो। अब आपको एक चीज़ और बताना है मेघालय का जो बहुत ज़्यादा ही प्रोमिनेंटली फेमस है, वो आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। एक, एक लिविंग रूट ब्रिजेस है जिसको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी इंट्रोड्यूस किया गया है, लिविंग रूट ब्रिजेस। ये कहाँ पे है आपको ये बताना है, नॉर्थ ईस्ट में ही है। अब ये कहाँ पे आपको बताना है। इसमें क्या होता है ना, जैसे मान लीजिए बीच में स्पेस है, यहाँ पे एक पेड़ है और यहाँ पे एक पेड़ है, इनकी रूट्स क्या होती है आपस में कनेक्ट हो जाती है और एक नेचुरल, नेचुरल ब्रिज का फॉर्मेशन करती है, ठीक है। तो ये इसको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी इंट्रोड्यूस किया गया है। तो आपको बताना है ये लिविंग रूट ब्रिजेस कहाँ पे है।
ठीक है ना। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट करंट अफेयर पे। अब देखिए इस स्क्रीनशॉट को मैंने लिया था मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के वेबसाइट पे। देखिए आप पीआईबी को कैसे यूज कर सकते हो ना, जैसे पीआईबी है, पीआईबी की वेबसाइट पे जाओगे प्रेस इन्फॉर्मेशन ब्यूरो के, वहाँ पे ना डिफरेंट डिफरेंट मिनिस्ट्री की आपको स्किल्स मिल जाएंगे। आप उसको ड्रैग डाउन करोगे तो ministry of defence, ministry of science, ministry of agriculture, तो आप किसी भी मिनिस्ट्री पे क्लिक करोगे तो उसकी जो आज की प्रेस ब्यूरो होगी वो आपको मिल सकती है। आप चाहो तो ऐप इंस्टॉल कर सकते हो और दिन भर थोड़ा थोड़ा करके देखोगे तो आसानी रहेगी। अब हम लोग बात कर लेते हैं मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की एक न्यूज़। देखिए आत्मनिर्भर भारत के एम्बिट में कॉन्ट्रैक्ट दिया गया है कि किस चीज़ के लिए, for procurement of 70 H T T 40 basic trainer aircraft from H L Hindustan और aeronautic limited and 3 cadet training ships from L N T, 3 cadet training ships L N T से and 70 H T T 40 basic trainer aircraft from H L Hindustan aeronautic limited से। एक बात मैं आपको बता दूं, इसको साइन किया गया है, इस कॉन्ट्रैक्ट को, इस प्रोक्योरमेंट को साइन किया गया है किनके प्रेजेंस में, तो प्रेजेंस था इन किनका, रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह के द्वारा नई दिल्ली में। याद रखिएगा 70 H T T 40 basic trainer aircraft and 3 cadet training ships from L N T Larsen and Toubro. अब हम लोग देखते हैं मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस 7 मार्च को 2023 को साइन करती है एक contract with the Hindustan Aeronautic Limited H A L and Larsen and Toubro L N T limited for procurement of 70 H T T 40 basic trainer aircraft and 3 cadet training ships respectively in the presence of रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह जी। आपको कंपनी का नेम जरूर याद रखना है, H L and L N T, ठीक है। डिफेंस सेक्रेटरी भी कौन है, श्री गिरिधर, श्री गिरिधर अरमाने जी हैं। उनके साथ साथ कुछ senior civil and military officials of ministry of defence भी थे प्रेजेंट, और एच एल के कुछ रिप्रेजेंटेटिव एंड एल एन टी के रिप्रेजेंटेटिव्स प्रेजेंट थे। अब हम लोग बात कर लेते हैं H T T 40 trainer aircraft के बारे में। बेसिकली क्या होता है, एच टी टी 40 जो एक turbo propulsion aircraft processing good low speed handling qualities and provide better training effectiveness. याद रखिएगा एच टी टी 40 जो है ना वो एक टर्बो प्रॉप एयरक्राफ्ट प्रोसेसिंग है जो कि एक अच्छा लो स्पीड हैंडलिंग क्वालिटी को भी प्रोवाइड करता है। याद रखिए जो कि एक लो स्पीड हैंडलिंग कैपेबिलिटी को, क्वालिटी को भी प्रोवाइड करता है, साथ में ही ये ट्रेनिंग के इफेक्टिवनेस को बढ़ाता है। मान लीजिए कहीं डिफिकल्ट टेरेंस है, कहीं पे ऐसी जगह है जहां पे आप स्पीड से पास नहीं कर सकते हो, कहीं पे आपको साइलेंटली वहां से क्रॉस करना है, स्पीड आपकी स्लो होनी चाहिए, तो वहां पे आप इसको यूज कर सकते हो। और अगर हम लोग इसकी बात करें, इसमें C turbo trainer has an air condition cockpit, modern avionics, hot refuelling, running change over and zero zero ejection seats. याद रखिएगा जीरो जीरो इजेक्शन सीट्स का मतलब विदाउट एनी डिले इजेक्शन होगा सीट का अगर कुछ इश्यूज आती है एयरक्राफ्ट में। साथ साथ में एयर कंडीशनड है, हॉट रिफ्यूलिंग है, मतलब सडन रिफ्यूलिंग होगा और बहुत क्विक होगा, साथ में ही धीरे धीरे इसमें चेंजेस भी आप आराम से देख सकते हो।
बेसिकली कुछ शॉर्टेज थी हमारे मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में। Basic trainer aircraft Indian air force में काफ़ी कमी थी। इसको ला करके जब हम लोग इसको एस टी टी फोर्टी को हम लोग जब इंट्रोड्यूस किए तो इससे थोड़ा सा कमी हमारा खत्म होगा। और बेसिकली ये क्या है, इंडिजिनस सॉल्यूशन है, that is make in India के प्रोजेक्ट के एम्बिट में आता है, तो ये तो और भी अच्छी बात है। अब हम लोग बात कर लेते हैं जो हमारा फ्यूचरिस्टिक रिक्वायरमेंट होगा उसको ये पूरा करेगा। लगभग छः साल का टाइम लिया गया है इसको सप्लाई करने के लिए। तो ये था हमारा। अब हम लोग एक और रिक्रूटमेंट का एक और बात कर लेते हैं जो चीफ मिनिस्टर स्वेयर इन किए हैं। एक है नेफू रियो जी जो कि एनडीपीपी के लीडर हैं, उन वो स्वॉर्न किए हैं as a chief minister of Nagaland पांचवें टर्म के लिए। याद रखिएगा लगातार पांचवें टर्म के लिए ये बनाए गए हैं चीफ मिनिस्टर ऑफ नागालैंड। 7 March दो हज़ार तेईस को Neiphiu Rio ji, leader of the National Democratic Progressive Party NDPP, National Democratic Progressive Party NDPP Nagaland की, ये स्वॉर्न इन किए हैं as a chief minister of Nagaland for the fifth time in the presence of prime minister Narendra Modi at the Capital Culture Hall Kohima Nagaland. आप देखोगे बीजेपी गवर्नमेंट काफ़ी ज़्यादा फोकस्ड है नॉर्थ ईस्ट के डेवलपमेंट में। बहुत सारी एयरपोर्ट्स, मणिपुर में आपको पता होगा रेल, रेल लिंक पहुंचना। और आपको एक चीज़ बताना, अगर आप, अगर आप सुन रहे हो ये करंट अफेयर तो आपको बताना 1857, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में मणिपुर से कौन लड़ी थी अगेंस्ट द ब्रिटिशर्स, बताना है आपको, ठीक है। अब हम लोग बात कर लेते हैं, इनको पांचवी बार लगातार पांचवी बार चुना गया है, ये समझ लीजिए। Tatidual Rangkaku Zeliang and Yanthungo Patton took oath as deputy chief ministers of Nagaland. ये दोनों deputy chief ministers of Nagaland हैं। कहाँ पे, कहाँ पे किए हैं तो कोहिमा नागालैंड में, ठीक है ना। इनके साथ साथ nine M L As including G Kaito, अब ये नौ के नाम आपको याद नहीं रखने हैं, इनको भी नागालैंड के मिनिस्ट्री में इंक्लूड किया गया है। तो आप देख सकते हो नेफ्यू रियो जी ये चीफ मिनिस्टर बने हैं नागालैंड के पांचवी बार, ठीक है। अब हम लोग कुछ डिग्नेटरीज की बात कर लेते हैं। Union home minister Amit Shah, La Ganesan Nagaland के गवर्नर, फिर जेपी नड्डा, याद रखिएगा नागालैंड के गवर्नर का नाम याद रखिएगा ला गणेशन, एंड जेपी नड्डा जो भारतीय जनता बीजेपी के प्रेसिडेंट हैं, एंड हिमंता बिस्वा शर्मा जी जो सीएम ऑफ असम है, ये प्रेजेंट थे। अब हम लोग कुछ इनके की पॉइंट्स की बात कर लेते हैं। इनके जीतने, असेंबली इलेक्शंस को जीतने के बाद जो 2 March 2023 को हुआ था, BJP and NDPP alliance power को रिटेन किया नागालैंड में, ठीक है। तो एक तरीके से आप समझ सकते हो नॉर्थ ईस्ट में इनकी इन्फ्लुएंस बढ़ रही है। अब हम लोग 2023 इलेक्शन की बात कर लेते हैं तो 60 member Nagaland legislative assembly, the BJP NDPP जो टोटल 60 मेंबर में बीजेपी एनडीपीपी की जो कोएलिशन है ना वो 37 सीटों पे जीती, बीजेपी जिसमें 12 सीट्स को जीती थी और एनडीपीपी 25 सीट्स को जीती थी।
साथ में मैंने आपको ऑलरेडी पिछले Current Affairs में बताया है, Kruse and Hekani Jakhalu are the two women elected for the first time in the in the recent February 2023 election of the 60 member Nagaland assembly. तो ये नागालैंड के 60 साल के इतिहास में पहली बार हुआ है। क्रूसे एंड हेकानी जखालू ये दोनों वुमेन इलेक्ट की गई हैं first time to represent the constituent assembly. तो याद रखिएगा इन चीज़ों को, बहुत ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट है। आप इंडिया का कोई भी एग्जाम दे रहे हो उसके लिए आपको काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। अगर आपको इसकी करंट इसकी पीडीएफ चाहिए, you can join my Telegram channel IAS Simplified, you will get there. अब हम लोग कुछ नागालैंड के बारे में समझ लेते हैं। चीफ मिनिस्टर है तो आपको नेफू रियो जो लगा जो पांचवी बार बने हैं, गवर्नर ला गणेशन है। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी अगर हम बात करें तो फाकिम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी यहाँ पे है। एंड में पुली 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 बार्ज वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी है। कौन कौन है? Fakim wildlife sanctuary and Puliebadze wildlife sanctuary. Airport है यहाँ पे दीमापुर एयरपोर्ट। याद रखिएगा ये फैक्ट्स, ये फैक्ट्स आपको देखने को डायरेक्टली एग्जाम में मिलेंगे। सो आप you can not you can not escape from this. अब हम लोग चलते हैं अपने नए Current Affairs पे। चाइना ने लॉन्च किया है, चाइना ने लॉन्च किया है कम्युनिकेशन सैटेलाइट जोंगजियांग 26। चाइना के द्वारा लॉन्च किया गया है, अ, कम्युनिकेशन सैटेलाइट जोंगजियांग 26। बेसिकली इसको जेड एक्स छब्बीस भी कहते हैं और इसको हम लोग चाइना सैट 26 भी कहते हैं, चाइना सैट 26 भी कहते हैं। ये एक आपको कम्युनिकेशन सैटेलाइट है। मतलब कम्युनिकेशन सैटेलाइट का मतलब क्या होता है, ये इन्फॉर्मेशन को from sender end to receiver end, receiver end जो हम लोग ट्रांसफर करते हैं उसके लिए ये यूज़ किया जा रहा है। इसकी जो स्पीड है वो 100 गीगाबिट्स पर सेकेंड है, 100 जीबी पर सेकेंड है, आप समझ सकते हो। और इसको जियो स्टेशनरी ऑर्बिट में रखा गया है किसके द्वारा, तो Long March three B C S three B from the, from the Xichang space station based in south west China Sichuan province and dedicated to China most powerful launch vehicle. देखिए किसी भी सैटेलाइट को ना पहुंचाने के लिए ना एक व्हीकल चाहिए, एक पहुंचाने के लिए एक बेसिकली आपको एक सैटेलाइट चाहिए जो उसको पहुंचाएगा, जो उसको पहुंचाया गया है लॉन्ग मार्च थ्री बी के द्वारा। एंड किस स्पेस स्टेशन से, तो जिचांग स्पेस स्टेशन, ये साउथ वेस्ट चाइना में सिचुएटेड है, सिचुआन, सिचुआन प्रोविंस में। एंड ये जो लॉन्च व्हीकल है वो काफ़ी पावरफुल है। अब एक चीज़ समझते हैं हम लोग, यहाँ पे एक वर्ड आया geo stationary orbit. Geo stationary orbit कहने का मतलब क्या होता है, जियो स्टेशनरी ऑर्बिट को हम लोग जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट भी कहते हैं। क्लियर है? जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट जो होता है ना, वो जिसको हम लोग जीईओ भी कहते हैं, वो लगभग 35,800 किलोमीटर एल्टीट्यूड पे होता है अर्थ के इक्वेटोरियल बेल्ट से। जैसे मान लीजिए ये अर्थ है, तो ये एक जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट हो जाएगा फ्रॉम अर्थ के इक्वेटर से। ठीक है, तो ये जो डिस्टेंस होगा यहाँ पे आपकी सैटेलाइट रिवॉल्व करते रहेगी, घूमते रहेगी, रोटेट करते रहेगी इसी पोजीशन पे। तो एक डेफिनेट आर्क आप ड्रॉ कर सकते हो यहाँ से, और वो आपको फिक्स मिलेगा लगभग 35,800 किलोमीटर का।
रेडियस ऑफ द अर्थ को इंक्लूड नहीं करना है, ठीक है ना। तो ये एक ऑर्बिट होता है जहां से प्रॉपर लोकेशंस, प्रॉपर कम्युनिकेशन हो पाए सैटेलाइट से, जहां पे सैटेलाइट में टर्बुलेंसेस लॉसेस कम हो तो वहां पे उसको हम लोग प्लेस करते हैं। क्लियर है। अब ये इस लॉन्च के साथ ही, किस लॉन्च के साथ, तो जो उन्होंने जेड एक्स ट्वेंटी सिक्स को लॉन्च किया है उसके साथ उनका ये चार सौ पैंसठवां मिशन था लॉन्ग मार्च रॉकेट सिंस नाइनटीन सेवेंटी, उन्नीस सौ सत्तर से इनका चार सौ पैंसठवां मिशन था। And six Chinese orbital launch in the year दो हज़ार सत्ताईस, तो दो हज़ार तेईस में छठवीं ऑर्बिटल मिशन थी इनकी। अब हम लोग जोंगजियांग छब्बीस वो किस पे बेस्ड है, तो वो बेस्ड है D F H four enhanced satellite bus and uses uses chemical and electric propulsion. हर एक सैटेलाइट की एक प्रोपल्सन स्कीम होती है, यहाँ पे इन्होंने केमिकल एंड इलेक्ट्रिक प्रोपल्सन का यूज़ किया है। चाइना सेट छब्बीस जो है वो चाइना का पहला एच टी एस सैटेलाइट है, जिसको हम लोग कहते हैं high throughput satellite. It is operated by China satcom. अब देखिए थ्रोपुट का मतलब क्या होता है, थोड़ा सा टेक्निकल में घुसना इसलिए जरूरी है क्योंकि आपको चीज़ें आसान हो जाए। थ्रोपुट का मतलब होता है कि आपने इनपुट किया मान लीजिए सौ, हंड्रेड, हंड्रेड लाइन्स पर आवर, यहाँ से आपको मिलना, आपको चाहिए हंड्रेड, बट कुछ तो लॉसेस होगा इन्फॉर्मेशन का, तो यहाँ से आपको एटी मिल रहा है, एटी लाइन्स पर आवर, तो ये इसका थ्रोपुट हो गया। कभी नाइन्टी हो जाएगा, अगर इसी की हम रेंज को बढ़ा देंगे, कुछ जो बाहर से निकल जा रहा था वो भी हमको मिल जाएगा, तो थ्रोपुट इसको ही कहेंगे। क्लियर है। तो ये था हमारा आज का साइंस एंड टेक का पोर्शन। अब हम लोग मूव करते हैं अपने नेक्स्ट Current अफेयर की तरफ। नेक्स्ट Current अफेयर कह रहा है यूनियन मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव जी ने रिलीज किया है go green go organic cover for Sikkim. आपको ये पता होना चाहिए सिक्किम जो है वो हमारा पहला स्टेट था जो हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक स्टेट खुद को डिक्लेयर किया था। हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक स्टेट कहने का क्या मतलब होता है? हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक स्टेट कहने का ये मतलब होता है कि उनके यहाँ कोई भी प्रोडक्शन होगा, चाहे वेजिटेबल्स हो, क्रॉप्स हो, फ्रूट्स हो, उसमें वो लोग organic way, complete organic method को यूज़ करेंगे without using any chemical, without using any artificial fertilizers. समझ में आ गया होगा आपको। अब हम लोग मूव करते हैं। यूनियन मिनिस्टर जो अश्विनी वैष्णव जी हैं उन्होंने रिलीज किया है go green go organic cover for Sikkim. अब देखिए इन्होंने अश्विनी वैष्णव जो हैं वो ministry of communication electronics and information IT के मिनिस्टर हैं। उन्होंने एक रिलीज किया है unique cover for the for the department of post, that is go green and go organic Sikkim के लिए। तो ये कवर क्या करेगा, ये एक्नॉलेज करेगा स्टेट के अचीवमेंट को, स्टेट के अचीवमेंट को किस चीज़ में, तो स्टेट ने जो अचीव किया है ऑर्गेनिक फार्मिंग के रास्ते में, उसको ये एक्नॉलेज करेगा, इसको ये पहचानेगा, ठीक है ना। इंडिया की जो एग्रीकल्चर सेक्टर है सिक्किम में, वो शोकेस करता है कि कैसे सस्टेनेबल डेवलपमेंट को इंडिया में प्रोसेस किया जा सकता है। जब सिक्किम के द्वारा किया जा सकता है तो और भी किसी स्टेट के द्वारा किया जा सकता है। मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि सिक्किम जो है वो पहला स्टेट है world in the world to get recognised as hundred percent. पूरे वर्ल्ड में, पूरे वर्ल्ड में सिक्किम पहला स्टेट है जहां पे रिकॉग्नाइज किया गया कि वो हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक स्टेट है, world book of record London के द्वारा। देखिए ये गो ग्रीन, गो ग्रीन कवर को डिजाइन लॉन्च किया गया है अश्विनी वैष्णव जी के द्वारा, यही कवर था। अब कुछ की पॉइंट समझ लेते हैं। सिक्किम का लगभग पचहत्तर हजार हेक्टेयर ऑफ लैंड जो है ना वो कन्वर्टेड है ऑर्गेनिक फार्म लैंड में। All the Sikkim's farmlands are certified organic and and this has been benefited more than छियासठ हज़ार फार्मिंग फैमिलीज। तो आप समझ सकते हो कि कितना ज़्यादा वो लोग ऑर्गेनिक चीज़ों पे भरोसा करते हैं। अब स्टेट की बात कर लेते हैं। उन्होंने एक prestigious future policy gold award को जीता है। कहाँ से? तो United Nation Food and Agriculture Organisation से, यू एन एफ ए ओ। अब आपको बताना है इसकी स्टेब्लिशमेंट कब की गई थी। अगर आपको नहीं भी पता हो तो आप गूगल कर लो, आपको इन्फॉर्मेशन, एडेड इन्फॉर्मेशन आपके दिमाग में जाना चाहिए। अब थोड़ा सा हम लोग स्टैटिक पोर्शन की बात कर लेते हैं सिक्किम के बारे में। कैपिटल है गैंगटॉक, चीफ मिनिस्टर है आपको प्रेम सिंह तमांग जी, गवर्नर है आपको लक्ष्मण प्रसाद आचार्य जी। याद रखिएगा, आपको क्यों याद रखना है गवर्नर, क्योंकि अभी सेंट्रल स्टेट में गवर्नर, अब क्या होता है, गवर्नर और सीएम के बीच में टसल चलते रहता है, ठीक है ना। क्या होता है, गवर्नर को तो अपॉइंट कर देता है सेंटर, वहाँ पे सेंटर अपने फेवर वाले लोगों को बैठा देता है और सीएम जो होता है वो थोड़ा सा टसल में रहता है। जैसे वेस्ट बंगाल में देख लीजिए, जैसे केरल में देख लीजिए, जैसे केरल में चला था चांसलर का जो इशू था, कॉलेज चांसलर नहीं बनेंगे इस बात का इशू चल रहा था। अब हम लोग मूव करते हैं अपने नए करंट अफेयर की तरफ, ठीक है ना। एम एच ए जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स है वो अप्रूव किया है MoU, that is memorandum of understanding between India India and Nigerian drug control agency, India and Nigerian drug control agencies के द्वारा एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग को साइन किया गया है। अगर आप दिल्ली में रहते हो या एनसीआर में रहते होगे तो आप देखते होगे कुछ Nigerians, I am not saying this in vague manner but yes, कुछ नाइजीरियंस ऐसे होते हैं जो आपको दिख जाएंगे रोड साइड में ये सब सेल वेल करते हैं। तो आपको एटलीस्ट इतना तो इन्फॉर्मेशन पता चल जाएगा अगर आप रह रहे होगे दिल्ली या एनसीआर रीजन में तो। तो ministry of home affairs MHA ने अप्रूव किया है एक प्रपोजल को, साइन किया है memorandum of understanding MOU between India narcotic control bureau जिसको एनसीबी कहते हैं एंड नाइजीरिया के national drug law enforcement agency जिसको एनडीएलईए कहते हैं। तो इंडिया का नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो एनसीबी और नाइजीरिया का national drug law enforcement agency NDLEA ने मिलके जो इलिसिट ट्रैफिकिंग हो रहा है ना नारकोटिक्स ड्रग्स का, ठीक है ना, साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस का, उसको रोकने के लिए, ठीक है ना। तो आप देख सकते हो MHA India and Nigerian drug agency control agency ने इसको मिलकर के एक एमओयू साइन किया है। अब देखिए ये एक्शन जो है ना वो प्रिवेंट करेगा इलिसिट ट्रैफिकिंग ट्रैफिकिंग का, नारकोटिक्स ड्रग्स का, जो कि लिया गया है एनसीबी और एनडीएलईए के द्वारा। और no money for terror conference NMF NMFT को भी हेल्ड किया गया था दिल्ली में नवंबर 2022 में। अब हम लोग इसकी हाईलाइट्स देख लेते हैं। 2021 में लगभग 798 नाइजीरियन नेशनल्स थे वो, वो अरेस्ट किए गए थे इंडिया में। किस चीज़ के लिए? तो क्राइम्स में इन्वॉल्व थे, जैसे ड्रग ट्रैफिकिंग था, चीटिंग था, फॉर्जरी था, वायलेटिंग द फॉरेनर्स एक्ट और बहुत सारा ऐसा केसेस है। नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो की बात करें एनसीआरबी की, तो मेजॉरिटी ऑफ केसेस लगभग 245 जो था ना वो ड्रग्स रिलेटेड था। तो आपको समझ में आ गया होगा आखिर ये इस एमओयू को क्यों साइन किया गया। क्लियर है? अब ये एमओयू क्या करेगा, पॉसिबल करेगा तो cooperation between India and Nigerian anti drug trafficking trafficking agency की कैसे ड्रग के जो ट्रैफिकिंग हो रही है उसको रोका जाए, उसको कम किया जाए बहुत ज़्यादा।
और जैसे ये मीटिंग हुआ तो उसमें कुछ जो नाइजीरियन नेशनल्स जो अरेस्ट किए गए हैं सस्पिशंस में, ड्रग ट्रैफिकिंग में, उनके इश्यूज़ को भी रेज किया गया। अब हम लोग ministry of home, home affairs के बारे में बात कर लेते हैं। तो यूनियन मिनिस्टर अमित शाह जी, जिनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी गांधीनगर गुजरात है, वो इसके हेड हैं, union minister of ministry of home affairs. Minister of states की बात कर ले तो नित्यानंद राय कॉन्स्टिट्यूएंसी उजियारपुर बिहार, अजय कुमार मिश्रा कॉन्स्टिट्यूएंसी खेरी उत्तर प्रदेश, नीतीश प्रमाणिक कॉन्स्टिट्यूएंसी चुक, चुक बिहार वेस्ट बंगाल। अब नाइजीरिया के कुछ जान लेते हैं। प्रेजेंट प्रेसिडेंट हैं आपको मोहम्मद बुहारी जी, कैपिटल अबूजा है, करेंसी नाइजीरियन नायरा है। इन चीज़ों को आप एक, एक डायरी मेंटेन करो, एक कॉपी मेंटेन करो, उसमें आप डाल सकते हो। अब हम लोग मूव करते हैं। DCA issue, endorsement no house, guidelines to hold celebrities, influencers and virtual influencers on social media platform. मैं आपको एक चीज़ बता दूं, DCA stands for department of consumer affairs. देखिए, आप एक चीज़ देखते होगे ना कि आजकल सोशल मीडिया का इन्फ्लुएंस बहुत बढ़ गया है। इससे क्या हो रहा है, इससे ये हो रहा है कि लोग गलत चीज़ों को भी फॉलो कर रहे हैं। जैसे एक सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर है, वो चार बीबी रख रहा है मान लीजिए, और उसको सोशल मीडिया पे पोस्ट कर रहा है, हर चीज़, हर एक चीज़ की डेली रूटीन्स को पोस्ट कर रहा है, तो लोगों में एक गलत इन्फॉर्मेशन जा रहा है। जैसे एक सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर है, वो दिखा रहा है कि मैं एक दिन में लगभग पचास कोक की बॉटल पी सकता हूँ, लगभग सौ बर्गर खा सकता हूँ। तो ये तो एक इरेस्पॉन्सिबल मार्केटिंग है ना, ये तो एक गलत गलत इन्फॉर्मेशन दे रहा है। बच्चे क्या सीखेंगे या फिर जो अनइन्फॉर्म्ड लोग हैं वो तो नहीं समझ पाएंगे इन चीज़ों को, वो भी अपने डे टू डे लाइफ में प्रैक्टिस करने की कोशिश करेंगे। तो सोशल मीडिया अगर हम लोग बूंद देखें तो बैन भी इसका बहुत ज़्यादा है। आपको बहुत केयरलेसली यूज़ करना है, बहुत ज़्यादा केयरफुल रहना है। मैंने अपनी लाइफ में आज तक इंस्टाग्राम इंस्टॉल नहीं किया, फेसबुक मेरी डीएक्टिवेट है लगभग पिछले चार साल से। तो आपको कैसे भी अपने आप को बचाना है इन चीज़ों से। Uses are very very fine, आजकल आपको YouTube पे हर चीज़ मिल जाएगा, लेकिन पॉजिटिव एस्पेक्ट में यूज़ करना है। तो जो डीसीए है, डिपार्टमेंट ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स, उन्होंने कहा है कि आपको जो इंडोर्स करते हो ना आप किसी भी प्रोडक्ट को, खाने पीने वाली चीज़ों को, कोई भी हो, आप इन्फ्लुएंसर हो, वर्चुअल इन्फ्लुएंसर हो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे, तो आपको, आपको इस चीज़ का ख्याल रखना है कि वो चीज़ें सही में हेल्दी है या नहीं। आपको क्रॉस चेक जरूर करना है। अगर आप नहीं करोगे तो आप पे एक्शन लिया जाएगा। तो डिपार्टमेंट ऑफ कंज्यूमर अफेयर के द्वारा यह निकाला गया। ये आती है under the ministry of consumer affairs, food and public distribution, M O C A F and P D. ठीक है, इसका मेनली ऑब्जेक्टिव क्या है ना, तो हमें ये गारंटी करना है कि individual do not mislead their audiences with endorsed product और service what they follow the consumer protection act दो हज़ार उन्नीस। अब जैसे क्या हो गया, मान लीजिए कोका कोला की बॉटल है, आप देखते हो कि थम्स अप की बॉटल है, सलमान खान उसके ऐड कर रहे हैं, तो क्या आपको लगता है वो खुद पीते होंगे क्या? अगर वो खुद पीते पीते होंगे तो वो हेल्दी नहीं होंगे। उसमें जो chemically artificially sugar, artificial sugars का यूज़ किया गया है, वो क्या लगता है आपको हेल्थ के लिए बहुत वो है?
बहुत ज़्यादा ही हेल्थ के लिए वो दिक्कत देती है। आपको एक इंसिडेंस याद होगा क्रिस्टियानो रोनाल्डो वाला, जिन्होंने कोक की बॉटल को हटाई थी। तो देखिए ये होते हैं इन्फ्लुएंसर्स, आपको अपने इन्फ्लुएंसर्स को पहचानना है। तो क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने जैसे ही कोक की बॉटल हटाई, कोक की पूरी की शेयर से पूरी की पूरी शेयर गिर गई। आप समझ सकते हो कितना ज़्यादा, वो उतने बड़े आदमी हैं, अगर वो चाहते तो कोक को, कोक को स्पॉन्सर लेके वो बिलियंस ऑफ डॉलर छाप सकते थे, लेकिन उनको एक मैसेज शो करना था और वो जो प्रैक्टिस करते हैं वही वो दिखाए थे। वो कभी पीते नहीं हैं कोल्ड ड्रिंक्स, सॉफ्ट ड्रिंक्स, तो उन्होंने बता दिया कि मैं इसको सामने नहीं रख सकता हूँ। तो इस तरीके का एग्जाम्पल एक सेट होना चाहिए। क्लियर है? तो आप, मैं इसकी पीडीएफ दे दूंगा, आप इसको थोड़ा सा देख लेना, बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। कुछ की गाइडलाइंस दिया गया है उनको कि आपको क्रॉस चेक करना पड़ेगा। कोई भी collaborations, advertisement, sponsors, collaboration and paid promotion आपको करना है करिए, लेकिन क्लियर लैंग्वेज में आपको समझ में होना चाहिए कि ये चीज़ें कैसे नेगेटिवली इंपैक्ट करेंगी लोगों को, कैसे किस तरीके से, अगर वो जो दावा कर रही हैं वो नहीं कर रही हैं। जैसे मान लीजिए आमिर खान ऐड कर रहे हैं कि आप गंजे हो गए और बाल, ये, ये शैम्पू लगाओ आपके बाल आ जाएंगे पूरे, तो ऐसे नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। तो आपको क्लियर होना चाहिए। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव था जो कि लिया गया। तो इन्फ्लुएंसर रिलेटेड वायलेशंस हैं उनको रोकने के लिए। अब इसके साथ साथ आप देखिए, अगर कोई एडवर्टीजमेंट डिसिसिव फाइंड होता है तो वो फाइन लगभग पचास लाख तक का वो फाइन को फेस कर सकते हैं, या फिर आपको रिफ्रेन कर दिया जाएगा उस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म को यूज़ करने के लिए दो साल तक, ठीक है। कुछ गाइडलाइंस हैं इन्फ्लुएंसर्स के लिए, वो समझते हैं। Celebrities and influencers are urged by the guidance to always check the confirm the themselves that the advertiser is capable to backing up the claims made by the advertisement. वो अपने क्लेम्स को बैक करे तभी उसको आप प्रचार कीजिए। तो ये था हमारा आज का काफ़ी अच्छा डिसीजन है डीसीए के द्वारा। हम लोग मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, नेक्स्ट करंट अफेयर की तरफ। ONGC signed MOU with France and Total Energies for deep water exploration. Deep water exploration के लिए ONGC oil and natural gas ने साइन किया है मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग किसके साथ? तो फ्रांस टोटल एनर्जी के साथ, फ्रांस के टोटल एनर्जी के साथ डीप वाटर एक्सप्लोरेशन के लिए। तो आप देख सकते हो फ्रांस की कंपनी है Total Energy, deep water exploration करेगी, किया जाएगा ओएनजीसी के साथ मिल करके। तो ओएनजीसी आपको ऑयल एंड नेचुरल गैस के बारे में पता होना चाहिए। अभी आपको बताना है ये इसके, इसके चीफ कौन है, ठीक है। इन ये साइन किया गया एक memorandum of understanding with French major Total Energies for the exploration of deep water bodies. अब इसके अंदर में क्या होगा ये समझते हैं। ये प्रोवाइड करेगा आपको टेक्निकल हेल्प, किसको? ओएनजीसी को एक्सप्लोर करने के लिए, and reduce green house emission in the development of deep water blocks specially in in Mahanadi and Andaman. Mahanadi आपको पता होगा ये रिवर उड़ीसा से, उड़ीसा के कटक के साम के बैंक पे बहती है, आपको ये भी पता होना चाहिए। अब आपको एक एग्जांपल में बताना है, कमेंट बॉक्स में बताना है कि महानदी रिवर पे कौन सी डैम है। वो डैम मैं आपको बता देता हूँ लार्जेस्ट अर्थन डैम है हमारे इंडिया का, ये आपको ध्यान रखना है। तो ये जो डीप डाइव मिशन को कैरी आउट किया जाएगा ना, इसमें हम लोग ये ख्याल रखेंगे कि कैसे ग्रीन हाउस इमिशंस को रिड्यूस करेंगे जब भी हम लोग कोई डीप डाइव मिशन करते हैं उस केस में। तो की पॉइंट्स क्या है? India the world third largest oil importer and consumer, world का तीसरा सबसे लार्जेस्ट ऑयल को इंपोर्ट करने वाला और कंज्यूम करने वाला। Ships in over पचासी percent of its oil from overseas, तो लगभग eighty five percent of oil हम लोग ओवरसीज से लेते हैं। अभी हम लोग रशिया से बहुत ज़्यादा इंपोर्ट कर रहे हैं। इंडिया वर्क कर रहा है monetising its oil and gas resources to reduce its reliance on costly imports. जो हम लोग इंपोर्ट इंपोर्ट करते हैं किसी दूसरे पे डिपेंडेंट रहते हैं। जैसे मान लीजिए रशिया यूक्रेन वॉर हो गया, अगर रशिया ऑयल नहीं दे पाता तो अभी हम लोग को बहुत दिक्कत हो जाती है ना। ईरान से तो ऑलरेडी हम लोगों ने ब्लॉक कर रखा है यूएसए के प्रेशर में। तो आप समझिए चीज़ों को क्यों ज़रूरत होता है। अब 2022 में ओएनजीसी ने साइन किया था एक हेड ऑफ एग्रीमेंट किसके साथ, तो यूएस की ऑयल जाइंट, जिसको हम लोग इक्सॉन मोबाइल कॉर्प कहते हैं। आपको कंपनी की नेम एज वेल एज आपको कंपनी किस कहाँ से बिलोंग करता है ये याद रखना होगा। किस चीज़ के लिए? डीप वाटर एक्सप्लोरेशन के लिए India east and west coast पे, इंडिया ईस्ट और वेस्ट कोस्ट पे 2022 में यूएस के साथ एक एग्रीमेंट किया गया था। अभी फ्रांस की कंपनी के साथ किया गया है, ओएनजीसी का टोटल एनर्जीज नाम है उस कंपनी का। क्लियर है? अब हम लोग थोड़ा सा ओएनजीसी के बारे में जान लेते हैं। अच्छा, एक चीज़ और समझिए, कृष्णा गोदावरी एंड कावेरी बेसिन पे भी, ईस्टर्न ऑफशोर वाले रीजन पे भी, कच्छ एंड मुंबई रीजन पे भी एंड वेस्टर्न ऑफशोर एरिया पे इसका फोकस रहेगा। अब हम लोग थोड़ा सा ओएनजीसी के बारे में जान लेते हैं। अगर चेयरमैन की बात करें तो अरुण कुमार सिंह जी हैं। चेयरमैन कौन है? अरुण कुमार सिंह जी हैं, ठीक है। और अगर हम लोग हेडक्वार्टर बात कर ले तो उसकी हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। अब चलते हैं, देखिए कल होली था, कल गैप हो गया था, इसलिए थोड़ा करंट अफेयर थोड़ा सा एक्सटेंड हो जाएगा, पेशेंस रखिएगा। मीराबाई चानू ने है, मीराबाई चानू जी ने जीती है BBC Indian sports sports women of the year for 2022 के लिए। तो 2022 के लिए BBC Indian sports women of the year का अवार्ड मिला है मीराबाई चानू जी को, देख सकते हो आप। टोकियन टोक्यो में ओलंपिक गेम्स में ये सिल्वर मेडलिस्ट थी वेट लिफ्टर वेट लिफ्टिंग में। मीराबाई चानू ने बैक किया है 2022 BBC Indian sports women of the year award after a public vote. The 28-year-old weightlifter from Manipur become the first athlete to win the award twice in a row. लगातार दूसरी बार इन्होंने जीता है, इससे पहले भी इन्होंने जीता 2021 वाला और 2022 में भी जीता है, तो आप समझ सकते हो। BBC Indian sports women of the year award was launched in 2019 में इसको लॉन्च किया गया था। लॉन्च किया गया था to celebrate women sportsman in India who have made their mark on the world stage. तो ये है हमारी मीराबाई मीराबाई चानू, ये हमेशा हंसते रहती हैं। इनको आप देखोगे इनकी वीडियोज या फिर इनकी इनकी पिक्स, हमेशा स्माइलिंग इनका फेस रहता है और ये हमेशा पॉजिटिव रहती हैं, ठीक है। और ये बहुत ही अच्छी स्पोर्ट्समैन है, बहुत ही अच्छी। अब कुछ डिफरेंट अवार्ड्स थे इसी कैटेगरी में, उसको हम लोग देख लेते हैं। तो table tennis player Bhavina Patel जीती हैं BBC para sportsman sports women of the year award. ये इस कैटेगरी को अभी जस्ट इस साल ही इंट्रोड्यूस किया गया है। वो सिल्वर मेडल जीती थी दो हज़ार दो हज़ार बीस के पैरा ओलंपिक टोक्यो में, ओलंपिक में, and become the first Indian paddler to achieve its feat. Bhavina also won won gold at 2022 Commonwealth Games. तो याद रखिएगा भाविना पटेल किससे बिलोंग करती हैं? बिलोंग करती हैं आपको टेबल टेनिस प्लेयर हैं ये and BBC para sportsman award इनको मिला है और ये सिल्वर जीती थी 2020 पैरा ओलंपिक्स में जो टोक्यो में कंडक्ट कराया गया था। उसके साथ साथ इतना ही नहीं, इन्होंने वो गोल्ड जीता था 2022 कॉमनवेल्थ गेम्स में। अब हम लोग बात कर लेते हैं former captain of Indian women hockey team के बारे में। कौन? तो Pritam Siwach was conferred with the BBC life time achievement award. तो जो पहली, जो फॉर्मर कैप्टन है इंडियन वुमेन हॉकी टीम की, जिनका नाम प्रीतम सिवाच जी है, उनको कन्फर किया गया है BBC life time achievement award से। उनका कंट्रीब्यूशन जो इंडियन स्पोर्ट्स में रहा है वो काफ़ी इंस्पायरिंग रहा है। बहुत सारे जनरेशन ऑफ प्लेयर को वो इंस्पायर किए हैं। सिवाच जो थी वो पहली वुमेन हॉकी टीम की कोच भी रही हैं टू द गिवन, जिनको द्रोणाचार्य अवार्ड से सम्मानित किया गया था, जो कि हाईएस्ट नेशनल अवार्ड है कोचेस को जो दिया जाता है। याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। अब हम लोग बात कर लेते हैं boxer Nitu Ghanghas was chosen to be BBC emerging player of the year, ठीक है। इसके साथ ही लॉन बॉल्स में, अच्छा बॉक्सर थी नीतू घंघास, ये आपको याद रखना है। लॉन बॉल्स में लवली चौबे, रूपा रानी तिर्की, पिंकी एंड नयन मोई साइकिया, ये गोल्ड जीती थी 2022 कॉमनवेल्थ गेम्स में। इंडिया की फर्स्ट ईवर मेडल स्नैचर हैं स्पोर्ट्स में, इस स्पोर्ट्स में एज वेल एज इनको दिया गया BBC change maker of the year award. तो आपको इन चीज़ों को थोड़ा सा ध्यान रखना है। अब हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स को ले जाते हैं। बीबीसी का हेडक्वार्टर कहाँ है? लंदन, यूनाइटेड किंगडम में। आपको पता होगा अभी बहुत ज़्यादा डीप कंट्रोवर्सी में था पीएम मोदी जी के डॉक्यूमेंट्री को बनाने के लिए। डायरेक्टर जनरल ऑफ बीबीसी अभी आपको टिमोथी डॉगलस देवी जी हैं। बीबीसी स्टेब्लिश किया गया था अठारह अक्टूबर 1922 को, ठीक है। चलिए हम लोग मूव करते हैं। ये है आपका इंदिरा गांधी एयरपोर्ट दिल्ली। ये हमेशा कुछ ना कुछ ऐसा काम करता है जिससे ये पूरे वर्ल्ड की न्यूज़ पर रहता है। देखते हैं, दिल्ली एयरपोर्ट को रैंक किया गया है टॉप में cleanest airport in Asia Pacific as a part of airport council agency international. ACI जो है ना, एयरपोर्ट काउंसिल ऑफ इंटरनेशनल, इनको एनुअल सर्विस क्वालिटी अवार्ड देगा। ये टॉप किए हैं फ्यू रैंक्स जो होल्ड किया है क्लीनेस्ट एयरपोर्ट में, कहाँ पे? तो एशिया पैसिफिक रीजन में। Indira Gandhi international airport operated by DIL has bagged the award for airport surface quality best airport in 2022 in the category of 40 million passengers per annum. तो 40 मिलियन पैसेंजर्स पर साल इन इस पर ट्रैवल करते हैं, उस कैटेगरी में इनको बेस्ट एयरपोर्ट का 2022 का क्लीनेस्ट एयरपोर्ट का अवार्ड भी मिला है। अब देखिए क्लीनेस्ट एयरपोर्ट अगर हम एशिया पैसिफिक की बात करें तो बीजिंग डैक्सिंग इंटरनेशनल एयरपोर्ट है जो कि बीजिंग चाइना में है। फिर आता है Indira Gandhi international airport Delhi India में है। फिर कुआलालंपुर इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो कि कुआलालंपुर मलेशिया में है। फिर शंघाई पुडोंग एयर इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो कि शंघाई चाइना में है। सुल्तान हसाउद्दीन इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो कि उजान पदांग जो कि इंडोनेशिया में है। आपको टॉप टू याद रखना है। उसके बाद best airport by size and region Asia Pacific की बात करते हैं, अंडर टू मिलियन पैसेंजर जहां पे एनुअली चढ़ते हैं वो आपको तिरुचिरापल्ली इंटरनेशनल एयरपोर्ट है। पंद्रह से पच्चीस मिलियन पैसेंजर्स की बात कर ले तो राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट है हैदराबाद वाला। ओवर फोर्टी मिलियंस की बात करें तो छत्रपति शिवाजी जो आपको इंटरनेशनल एयरपोर्ट मुंबई है, फिर उसके बाद आईजीआईए है। अब बेस्ट एयरपोर्ट बाय अराइवल अगर हम लोग ग्लोबली की बात करें तो केम्पे गौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट है बेंगलुरु का।
इसको चुना गया है। अब इसको डिटरमाइन कैसे करते हैं समझते हैं। देखिए, एयरपोर्ट के सर्विस क्वालिटी अवार्ड को बेस किया जाता है पैसेंजर के सर्वे पे, पैसेंजर्स के सर्वे पे। ये कैरी आउट किया जाता है to rate the customer satisfaction on the day of travel. अब इस सर्वे को का कवरेज क्या होता है, तो कवरेज किया जाता है तीस परफॉर्मेंस इंडिकेटर होता है इसका, जिसके कुछ की एलिमेंट्स होते हैं जो पैसेंजर एयरपोर्ट्स के एक्सपीरियंस को शो करता है, जैसे ease of finding your way, कैसे आप आसानी से अपने गंतव्य पर जा रहे हो, चेक इन्स करने में कितना आसानी पड़ता है, शॉपिंग्स कितना आसान है, ड्रिंकिंग, ड्रिंक ऑफरिंग जो है, डाइनिंग ऑफरिंग्स जो है वो कैसा है वहाँ का। अकॉर्डिंग टू ACI 144 awards have been won by 75 airports globally based on over छियालीस हज़ार चार लाख पैंसठ हज़ार सर्वेज कलेक्टेड इन 2022। ठीक है, अब कुछ नए कैटेगरीज को इस सर्वे में ऐड किया गया है। Award in addition to the award for best airport by size and region, चार नए कैटेगरी को ऐड किया गया है, जैसे, जैसे dedicated staff, easiest airport journey, the most enjoyable airport and the cleanest airport. और, और कोई इंडियन, इंडियन एयरपोर्ट इसमें लिस्ट में नहीं है। दिल्ली रैंक टॉप एयरपोर्ट में किया है क्लीननेस में, बट और कोई इंडियन एयरपोर्ट इसमें लिस्ट में नहीं आ चुका है, नहीं आया है, नहीं आ पाया है, ठीक है ना। और the airports were ranked at their cleanliness based on passenger feedback and तो बेसिकली पैसेंजर्स के फीडबैक पे ही इसका काम करता है। अब हम लोग बात कर लेते हैं थोड़ा सा स्टैटिक फैक्ट्स के बारे में, एयरपोर्ट्स काउंसिल इंटरनेशनल एशियाई के बारे में। एसीआई क्या है, एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है एयरपोर्ट का, operators aimed at unifying industries practice for airport standards. इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था उन्नीस सौ इक्यानवे में। इसकी हेडक्वार्टर है मॉन्ट्रियल, क्यूबेक, कनाडा, ये तीनों जगह पे है। And its members operate nearly 2000 airport, ठीक है ना। तो ये था हमारा आज का नाइन्थ ऑफ मार्च का करंट अफेयर। आपको अगर इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप Telegram channel I S P simplified पर जुड़ जाओ, इसकी पीडीएफ मैं डाल दूंगा। अगर आपको मेरा कंटेंट वाकई अच्छा लगता है तो you can subscribe my channel. कुछ क्वेश्चंस मैंने पूछे हैं उसकी आप आंसर कर सकते हो। Thank you.